विलकोम आचिता चाहलों गईस एंड इस वाली वीडियो के अंदर ہम 30 FX सीरीज से बात करने वाले हैं कि 2022 वाली सीरीज है मारकेट के अंदर करेंची 2021 वाली सीरीज भी मिल रहे है 2022 को तुम्हें इस वाली वीडियो में कवर करुआ जो 2021 वाली cycles है उनकी जो pricing है वो 2022 वाली के comparison में कम है और अगर आपको उनके बारे में details चाहिए तो उनके बारे में मैंने एक complete in-depth detail में वीडियो बना रखिये उस वीडियो का link में आपको description में दूँगा वहाँ से जाके उस वीडियो जरूर चेकाउट करना 2021 के track के fx वाले models के बारे मां आपको काफी कुछ जानने को मिलेगा और हो सकता है क्या पता आपको वहाँ पे एक अच्छी cycle अपने लिए बिल जाए इस वाली वीडियो के अंदर तो हम track के fx 2022 के बारे में बात करने आले है गाइस track के अंदर basically तीन entry level category के अंदर hybrid segment के अंदर cycles आती हैं जो कि ये track के fx, dual sport और track की वर्प and dual sport को cover करते हुए मैंने अल्रेडी अपने चैनल पर 2022 वाली cycles को cover करते हुए अल्रेडी अपने चैनल के उपर वीडियो डाल दिये and recently upload करें उन वीडियो का भी लिंक में आपको description में दूँगा उन वीडियो को भी ज़रूर check out करना इन सभी के प्राइस की category है ना काफी त्यादा similar range में रहती है सभी काफ ज़्यादा competitive cycles है एक दूसरे के लिए तो इन सब के बारे में जाना काफी ज़्यादा important है एक decision लेने से पहले basically guys अब ट्रेक की fx के बारे में बात कियाते हैं इस वह आपको चार models देखने हो मिलेगे fx1 fx1 disc fx2 disc and fx3 disc तो सबसे बेले में आपको ट्रेक की fx1 के बारे में बता हुआ जो ट्रेक की fx1 है इसको प्राइस है यह 37600 रूपीज आपको देखने हो मिलेगा यह एक अलुमिनियम फ्रेम के साथ आपको देखने मिलेगी अगर आपको नहीं पता है तो इन फ्रेम्स को पर जो ट्रेक की करते हैं वो बेसिकली आपको मेंटेनिस के अंदर ही जाएगा उसके कोई वारंटी नहीं होती है यह आल्फा गुल्ड अलुमिनियम फ्रेम के साथ आपको देखने हो मिलेगी इस साइकल के अंदर जो सस्पेंशन फोक है इसमां को एक रिजड फोक देखने हो मिलेगा और व जो स्टेम है स्टेम के साथ भी व्हाई सेम जीज आलग अलग फ्रेम साइज़ के हिसाप देखने की लेंथ वेरी करेंगी काई इस सेट्र के लेंगे वो आपको ट्रॉक्त्रों के गेर से आते हैं रेर साइड में आपको शिमानों और स्काश्च सेवन स्पीड का रियर है आज जो यह साइकल है इसका ब्लब यह और यह गई अलग अलग-इन साइस के तो फ्रेम का जो वेट है ओवर्वल साइकल का बोड़ेगा अलग-ईन से वेड़ करता है यह तो थी गईस ट्रिक Fx1 अब बात करते हैं ट्रेक्की Fx1 डेस्की ट्रेक्टी Fx1 डेस्क है इसका जो प्राइस है 44100 रुपीश आपको देखना हो मिलेगा सैकल के अंदर भी आपको एक आलफा गोल्ड अल्यूमिनियम फ्रेम देखना हो मिलेगा इसमें भी आपको स्टील बिल्ट धर्थ देखना ह लेगी इसमें भानों ऑल्टर लिए जो कि अब बड़िया पॉइंट है इस साइकल के अंदर आपको एक सटेखने हो मिलता है जो का सट की रेंज वह एक सट था स्ट आपको देखने मिलने वाली है और इस साइकल का वेंट भी बारा से तेरा किलो के बीच मैं वेरी करेगा अब बात करते हैं ट्रेक की FX2 डिस्क के बारे में इस सेकल का जो प्राइस है 52100 रुपीज है इसमें भी आपको एक आल्फा गोल्ड आलिमिनियुम फ्रेम देखने मिलेगा और इसमें इसमें आपको जो फ्रेम है वो काफ़ जादा अच्छा दिखता है साफ दिखता है मतलब क्लीन इस सेखने मिल जाएंगे इस सेखने मिलेगे जो इसमें शिफ्टर सब्सक्राइब है वो शिमानों असेरा के आपको देखने मिलेंगे जो फ्रंट देलर है वो शिमानों और टसका दे रखाए और इसकी जो कासट की रेंज है वो 11-36 जो कि अगीन एक काफी बढ़िया सेखने मिलेगा इस सेखने में भी है आपको अल्फा गुल्ड आलिमिनियम फ्रेम देखने मिलेगा जिसमा आपको इंटर्नली रूटेट केबल सेखने मिलेंगी उसके साथ ही साथ जो काफी बढ़िया फीचर है वो यह एक इसकी जो रिजिट फोक होने आ लिए ना वाको ए जादा लाइक होती है इस सेखने में काफी बढ़िया पॉइंट है आपकी जादा कम हो जाता है आप काफी जादा लाइट वेट साइकल चलाते हो आट जो इसमें रेर डियलर लगा हो है वो शिमानों डियोर का आपको देखने मिलेगा जो कि 10 स्पीड का होने वाला है आट इसमें कासेट की रेंज है ना उसे सुनके भाई आप शॉक हो जाओगे 11-46 तीद की इसमें कासेट की रेंज दे रखी है वैसे शॉक होने आली बात नहीं है आप काफी जादा पे भी कर रहे हो इसके लिए कि काफी समय से आता हुगा काफी जादा रेनाउन ब्रांड है आप तो जादा एक्स्ट्रा चार्ट करते हैं इस साइकल का वेट जो है वह 11.3 क्राम का आपको देखने हो बिलेगा यह भी 11-12 क्राम की वीचे वेरी करेगी अलग-अलग साइस के हिसाब से यह थी गई इस ट्रेकी एफेक्स 2022 वाली सीरी इनके सारे साइकल के बारे में मैंन जादर ऑफर कर रहे हैं वह काफिज्दा भाइक जादा चार्ज करें इसके स्प्रेसिफिकेशन दो देखते हुए बट अगर आप एक इंट्री लेवल सेगमेंट की साइकल को लेना चाहा रहे हैं तो आप इस साथ जा सकते हैं इसकी जो फ्रेम जोमेंट्री है चारो ही आपको बेटर स्प्रेसिफिकेशन देखने हो मिलेंगी बट ये ट्रेक है ट्रेक अपने ब्रांड नेव का चार्ज करता है अगर आप ट्रेक के साथ एक्स्ट्रा पैसा देखे भी जाओगे इन फ्यूचर भाई आपको काफी अच्छी प्रीमियम फीलिंग आईए अपनी स सब्सक्राइब कर रहे हो आपको एक स्टील बिल्ड सस्पेंशन को देखने मिल रहा है इतना जादा देने के बाद थी अब बात करते है एक काफी अच्छी प्राइस साइकल है उसकी जो स्पैसिफिकेशन है उसके प्रैसिंग को देखते हुए वह काफी साही है टू बैट क के साथ आती है 18 स्पीट के आपको इसमें देखने हो मिलेगी और उसके साथ ही साथ जो इसमें रिजिट फोक लगाव है उस रिजिट फोक का जो मटीरियल है वह वह काफी बढ़िया पॉइंट है लाइट बनाता है इस साइकल को और इसके और जो fx3 डिस्क है ना कि वेट म है जो वेट है वह काफी जादा बढ़िया है इस साइकल का अब बात करते हैं जो ट्रकी fx3 डिस्क है वह साइकल भाई थोड़ी सी जादा एक्सपेंसिव है बट उसकी जान ट्राइब ट्रेन है वह काफी तगड़ी है उसके साथ इस साथ उसमा कोई कार्मन फोक देखने हो मिलेगा और हाइड्रोलिक टेस्प्रेक के साथ वह साइकल आती है अगें भाई उस साइकल में भी काफी जादा बढ़िया पॉइंट से उसको प्राइस को जैसे करने के लिए अगें आपने चानल के उपर अप्लोड करता हूं और रेगुलर बेसिस सब्सक्राइब करें तो आपको मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी अगर आपको आमाजान से कोई भी जीश परचेस करने हैं चाहे वो साइकलिंग से रिलेटेड हो साइकल की कोई आक्सेस वेडिक आपको परचेस करने है या फिर आपको कोई घर का समान आपको खरीदना है तो सकते हैं अगर आपको वीडियो इतनी जादा पसंद आ गई तो गईस आप पे भी फॉलो कर सकते हो आपको शेयर करते हूं और रेगुलर बेसे अगर आको कोई से रिलेटेड कन्फियूजन है आपके बी आप मैसे पूच सकते हैं और आप अप देख रहें देकर आट्लेस कर दो कर दो